हाय एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी। मैं Harbir Singh एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल study 24 Official में। तो आज की इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो के साथ बने रहिए। और अगर आप D plus B, K V S या किसी भी टीचिंग या टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और इवन इन वैकेंसीज़ की तैयारी कर रहे हैं, तो बहुत ही मिनिमम चार्जेस पे हमारी टीम आप लोगों के लिए notes, previous years question paper, mock test और इसके बाद इवन वीडियो क्लासेस भी हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, तो आप डेमो भी ले सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि 60% तक अभी ऑफ मिलेगा आपको, तो आप आज ही जुड़ जाइए कम टाइम में अच्छी स्टडी के लिए। तो दिए हुए नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं। तो अभी जैसा मैंने लास्ट टाइम एक वीडियो बनाई थी और दो तीन दिन पहले एक वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने बताया था कि बयालीस बटा जो इक्कीस है, जो वैकेंसीज 2021 के अंदर प्राइमरी वाली आई थी, तो वो वैकेंसीज सितंबर महीने वाली जो वैकेंसीज हैं उनसे अलग हैं। ये मैंने आप लोगों को बताया था। और मैंने ये भी बताया था कि उनका जो भी कोर्ट का ऑर्डर आया था कि कोर्ट ने बीएड वालों को, थोड़ा सा मैं आपको एक बार बैकग्राउंड में भी बता देता हूँ कि उस पर जो वैकेंसीज आई थी 2021 में प्राइमरी वाली बयालीस बटा इक्कीस और एक और था पोस्ट कोड, तो वो आप लोगों को पता होगा, प्राइमरी से आप समझ सकते हैं। तो उन वैकेंसीज में बीएड वालों ने केस कर दिया कि हमें भी शामिल किया जाए। तो अभी कोर्ट ने क्या किया कि जिन्होंने केस किया था उनके ऑफलाइन फॉर्म भरा दिए, और फॉर्म भराने के बाद मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि फॉर्म इसलिए भराए गए हैं कि जिससे जो भर्ती प्रक्रिया है वो रुके नहीं, और ऐसा ही हुआ है। और मैंने ये भी बताया था कि हो सकता है कि एग्ज़ाम आपका बहुत जल्दी हो जाए, बहुत जल्दी, मतलब फरवरी में भी हो सकता है और मार्च में तो होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो उसके बाद अभी जो सूचना मिली है वो मैं एक बार आपको बता देता हूँ। सूचना ये है कि जो 2021 वाली प्राइमरी वाली जो वैकेंसीज़ हैं उनका जो एग्ज़ाम है वो मार्च महीने में फ़ाइनल कर दिया गया है, जो सूचना मिली है। अब हो सकता है कि इसमें अगर कोई बदलाव हो, ठीक है, मैं सिर्फ आपको जानकारी दे रहा हूँ। जानकारी ये है कि मार्च महीने में आपका एग्ज़ाम होना फाइनल हो गया है और इसके बाद बहुत ही जल्दी आपका एग्ज़ाम का नोटिस आ जाएगा, मतलब एग्ज़ाम डेट आपकी आ जाएगी एक हफ्ते के अंदर, मतलब विद इन अ वीक। तो अब बात ये आती है कि आपको अपनी पढ़ाई करनी है, और ये जो जानकारी है ये शिवालिक सर ने दी है।
और इसके अलावा भाई तैयारी आपको करनी है, और जो मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था, हो सकता है कि भाई थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए क्योंकि बोर्ड अपने हिसाब से करेगा, लेकिन ये वैकेंसीज बहुत पुरानी है, 2021 वाली वैकेंसीज है, इनके साथ के लगभग सभी के एग्जाम हो गए। तो बोर्ड ये चाहता है कि पेंडिंग वैकेंसीज को जल्दी से कराया जाए और इसी वजह से बीएड वालों को ऑफलाइन फॉर्म फिल कराए थे। तो अब ये आप समझ सकते हैं, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी है, आप उस वीडियो को देख सकते हो। उसमें मैंने पूरा बताया कि प्राइमरी वाली क्या चीज़ है, क्या हुआ, क्या चीज़ें, सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे डिस्कस की थी। तो भाई अब तैयारी में लग जाइए और प्रिपरेशन के लिए अगर आप जुड़ना चाहते हो तो अगर आपको सेकंड पार्ट चाहिए बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके, क्यों-, क्योंकि प्राइमरी में सेकंड पार्ट बड़ा कंफ्यूज करता है, तो सेकंड पार्ट के लिए हमारे पास 2 टीचर्स हैं जो आपको क्लासेस कराते हैं, और उसके बाद टेस्ट भी होते हैं ऑनलाइन ऐप पे, और इसके बाद फर्स्ट पार्ट की भी आप कोचिंग ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जो आपको सही लगे, दिए हुए नंबर पे आप व्हाट्सएप मैसेज करके ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। और अगर फिर भी कोई क्वेश्चन रह जाते हैं आपके तो आप कमेंट करिए, फिर उस पर हम वीडियो बनाएंगे। हा-, हालांकि ये बात ध्यान रखिए, ये जानकारी मिली है, ये जानकारी मिली है हमारी तरफ से, तो मतलब श्योरिटी है, लेकिन फिर भी 1% जो फाइनल करता है वो बोर्ड करता है, क्योंकि हम बोर्ड से बड़े नहीं हैं, हम किसी भी चीज़, चीज़ पे मतलब जिद नहीं करते कि हाँ ये 100% होगा। जो जानकारी मिली है वो हम आपको बता रहे हैं, जिसको सही लगे वो तैयारी करे, जिसको लग रहा है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है तो वो आराम से, आ, मौज मस्ती करे, ठीक है। तो चलिए यही मैं आपको बताना चाहता था। सो थैंक यू, जय हिंद।